हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम शीर्ष दस सबसे शान्त कुत्तों की नसलों को सूची बद कर रहे हैं जो अपार्टमेंट या कॉंडो के लिए उप्युक्त हैं। बहुत प्रसित पग को नसल के रूप में भी जाना जाता है। जिसके लिए कोई हिंसा नहीं जानता। यह बस उनके आनुवन शिक कोड से बाहर रह गया था। एक पग भौकता है केवल एक अत्यंत संकर क्रस्थिया बहुत भूखा महसूस करता है। जबकि चंचल भौकने को आम तोर पर भारी से बदल दिया जाता है। अपने शरीर के निर्मान के कारण सांस लेना। नमब दो, ग्रेट डेन, उनके भयानकाकार की परवा किये बिना। ग्रेट डेन को सबसे शान्थ कुत्तों की नसलों में से एक माना जाता है। उन्हें किसी के सामने अपना सिशान कुट्टे में से बेसंजी, ब्रीज बेसंजी, कुट्टा, नसल केक ले सकता है, एक साधारन कारण के लिए, क्या आपने कभी पाप जी बार के बारे में सुना है, आपने निश्चित रूप से ऐसा नहीं किया है क्योंकि वे सच मुच नहीं जानते हैं कि कैसे जी में पस भौकने के बजाए इंधन भरने वाले शोर को छोड़ता है और विपित के लिए उस संख्या पर बहुत कम ही, यह पतला शिकार शिकारी, कुट्टे को उतना ही काम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है जितना उसे आराम करने में, एक तके पर और बिना आवाज की अप शेश रूप से अपार्टमेंट में रहने वाले मालिकों के लिए एकदम सही हैं। तो के दिनों में जार के शिकार के लिए काफी गहरी हैं। क्या बोर्जोई को एक आदर्श रूम में एक बनाता है यह तत्य है कि यह बहुत शान्थ है और अजन्बियों की उपस्थिती है। बूत होता है। क्या आप उसे चाल सुनेगे। संख्या 9 इतालवी ग्रेहाउंड वीर भार वालेक शेत्रों में शोर की स्थिती की संपर्ट में आने पर तनाव ग्रस्थ होने का खत्रा है। दुनिया का सबसे चोटा सा थूथन कहने की जरूरत नहीं है कि एक शान्थ रहने की जगह पसंद करता है। इतालवी ग्रेहाउंड एजेंडे पर व्यर्थ भौकना आखिरी चीज है। लेकिन यह कुत्ता अभी भी एक अपार्टमेंट के लिए सबसे अच्छा नहीं हो सकता है। तो प्लिच चेनल को सब्सक्राइब करें। थांक यूू।